ये देखिए कितना रसीली मिठाई, यकीन नहीं करेंगे आप, चार कच्चे केले से बना है पूरे एक किलो रसीली मिठाई। इसे एक बार आप खा लेंगे तो हलवाई वाली छेने का रसगुल्ले गुलाब जामुन कर देंगे आप साइड, और हर महीने बनाएँगे अपने घर में बहुत ही आराम से, बहुत ही सिंपल तरीका से घर के सामानों से कच्चे केले की ये रसीली मिठाई है। इस रसीली मिठाई को बनाने के लिए आपको फुल वीडियो देखना पड़ेगा। एक लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, अगर चैनल में नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए बनाते हैं इसे। पहले ली हूँ मैं चार कच्चे केले। इसे हम क्या करेंगे अब, देखिए बिल्कुल हरा केला है, अभी पका नहीं है, कच्चा है ये, थोड़ा सा पक भी जाए तो चलेगा। तो चलिए हम क्या करना है, इसे छील लेना है, बढ़िया से इसका छिलका निकाल लेना है, हरी वाली गुद्दा निकाल देना है ऊपर से बिल्कुल, और वाइट वाली गुद्दा रखना है केले का। तो चलिए इस तरह से छील ली हूँ, चारों केलों को हम छीलेंगे, इस तरह से कट कर लेना है, इसका पीस बना लेना है छोटा छोटा सा। केले को आप पहले ही धो लें, छीलने से पहले ही केले को धो लिए हैं हम। तो इस तरह से पीस बना लिए हैं छोटा छोटा, देख सकते हैं आप, चारों केले का पीस है, चार केले का ये पीस है। तो इसके बाद क्या करेंगे, हम एक ग्राइंडर जार लेंगे बड़ा वाला, उसमें डालेंगे हम ये केला। सारे केले के पीस को हम ग्राइंडर जार के अंदर डाल देंगे। उसके बाद डालेंगे हम इसमें एक गिलास दूध। दूध इसमें ऐड करना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही टेस्टी बनता है मिठाई। तो देखिए एक इस गिलास से एक गिलास दूध दिए हैं, ढाई सौ ग्राम दूध होगा। तो चलिए इस तरह से पेस्ट बना लिए हम केले और दूध का, सिर्फ केला और दूध का पेस्ट बनाए हैं, दरदरा सा पेस्ट बना है। उसके बाद हम कढ़ाई चढ़ा दिए हैं। कढ़ाई गर्म होने के बाद हम डालें हैं इसमें पूरे एक चम्मच घी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, एक चम्मच ही घी डालना है इसमें। उसको पिघला लेना है घी को, और थोड़ा सा इसमें गेहूं का आटा है ये, इसमें हम दो कप गेहूं का आटा डाले हैं, उसको अच्छे से ब्राउन करके घी में भून लेना है। तो देखिए ये भून चुका है, अब हम इसे निकाल लेते हैं। उसके बाद फिर उसी कढ़ाई को चढ़ा दिए हैं, इसमें डालेंगे हम अब ये केले और दूध का पेस्ट, जो मैंने केले और दूध को ग्राइंड करके लिक्विड बनाए थे उसको डाल दिए हैं। गैस के फ्लेम को कर दिए हैं हम पूरे लो, और ये हाई नहीं करना है। उसके बाद थोड़ा सा भूनने के बाद केला और दूध को थोड़ा सा गर्म हो जाए सिर्फ, उसके बाद हम डाले हैं आटा जो हम भून के रखे थे शुद्ध घी में, उसे डाल देना है इसमें, और इसको पूरे तर, अच्छे तरह से मिक्स करना है इसमें। थोड़ा सा भी इसमें लम्स नहीं होना चाहिए, बिल्कुल बढ़िया से भून मिल जाना चाहिए। इस तरह से इसको हम मिलाते जाएंगे धीरे धीरे से। तो देखिए अच्छे से मिल गया है, इसे हम मिलाते जाएंगे। आपके पास अगर थोड़ा बड़ा कढ़ाई है तो बड़ा कढ़ाई लें, मेरा कढ़ाई थोड़ा छोटा है इसलिए डिस्टर्ब हो रहा है थोड़ा।
उसके बाद हम डालेंगे इसमें एक कप, जिस कप से हम आटा डाले थे दो कप, उस कप से एक कप चीनी डाले हैं हम। इसमें एक, इसमें अब दो बार चीनी डालना है तो एक कप हम अभी डाल दिए हैं इसमें चीनी। उसके बाद हम इसको अच्छे से चीनी को मिलाएँगे। उसमें डालेंगे थोड़ा टाइम बाद, थोड़ा सा गाढ़ा होने के बाद डालेंगे एक चम्मच फिर देसी घी, शुद्ध देसी घी, और इसको अच्छे से मिलाते जाएँगे। तो घी लास्ट में डालने से क्या होता है, इसमें कढ़ाई में चिपकेगा नहीं और मिठाई बनेगा बिल्कुल सॉफ्ट। ये मिठाई बनने के लिए तैयार हो गया है। अब हम इसे निकाल ले, लेंगे। एक प्लेट में मैंने निकाल ली हूँ, इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। उसके बाद हम बनाते हैं इसके लिए चाशनी। तो देखिए मतलब गहरा सा कढ़ाई लिए हैं, ये सस्पेन है, इसमें डाले हैं हम दो तीन तीन कप, जिससे हम आटा का मेजरमेंट लिए हैं उसी कप से डाले हैं तीन कप चीनी और दो कप पानी। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और चीनी को घुलने तक इंतज़ार करेंगे। उससे पहले हम क्या करेंगे, पाँच छः केसर के धागे डालेंगे कलर अच्छा आने के लिए। चाशनी को ज़्यादा पकाना नहीं है, मेरा चाशनी बनके तैयार हो गया है। तार वार नहीं बनाना है, बिल्कुल हाथ में चिपचिपा सा हो जाए तेल सा। तो हो गया है मेरा चाशनी, मैंने इसको निकाल के ढक के रखी हूँ चाशनी को। उसके बाद देखिए इस डो को तैयार कर ली हूँ। उसके बाद क्या की हूँ, थोड़ा सा हाथ में लगा ली हूँ रिफाइन ऑयल, घी लगाना है या रिफाइन ऑयल। उसके बाद क्या करना है, इसके टिक्की जैसा बना लेना है। उसके बाद क्या करना है, ये करछी है, इससे हम देखिए कितना अच्छा शेप देते हैं इसमें डिज़ाइन, ये परतदार मिठाई बनेगा। इसी तरह से देखिए कितना सारा मिठाई मैंने बना ली हूँ, आपको भी इसी तरह से बनाना है। बिल्कुल बहुत ही अच्छा डिज़ाइन भी आया है, बहुत ही अच्छा बनता। चलिए आगे का प्रोसेस देखिए। मैं फ्राई पैन फिर से चढ़ा दी हूँ, गैस की फ्लेम ऑन है। इसमें डाली हूँ ढाई सौ ग्राम रिफाइन ऑयल। आप शुद्ध घी में भी इसको फ्राई कर सकते हैं। उसके बाद डालें हैं सारे मिठाई को इसमें धीरे धीरे डालेंगे और एक एक करके डालना है, थोड़ा सा अलग अलग करके डालना है, नहीं तो ये चिपकेगा और उलट पुलट करते समय टूटेगा। तो देखिए मैं दो मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकाई हूँ। इस मिठाई को कढ़ाई में डालने के बाद दो मिनट तक टच नहीं करना है, मीडियम फ्लेम में पकाएँगे। उसके दो मिनट के बाद इसको हम पलट रहे हैं, देखिए पलटते जाएँगे, फिर इसको पका लेंगे ब्राउन होने तक। देखिए मीडियम फ्लेम में ही पकाना है इसे, क्योंकि ये चिपकता है और ज़्यादा जल्दी जलता भी है ये मिठाई। तो अच्छे से आपको पकाना है। तो आपको आइडिया तो आ ही गया होगा जो किस तरह से पकाना होगा। तो देखिए इस तरह से आप चम्मच से ही इसको पकाएं, नुकीला चम्मच लें उससे पकाएं। उसके बाद क्या करना है, गर्मा गर्म डालना है आपको चाशनी के अंदर इस मिठाई को। मिठाई भी गर्म होना चाहिए और चाशनी भी बिल्कुल गर्म होना चाहिए। उसके बाद इसके अंदर तक चाशनी अब जब होगा और बहुत ही टेस्टी और लजीज रसीली मिठाई बनेगी। तो देखिए इस तरह से डाल देना है एक एक करके और इस अगर जा हम कम बनाए हैं चाशनी, आप थोड़ा ज़्यादा बना लें तो अच्छा रहता है। तो देखिए इस तरह से कम बनाए हैं तब पर भी बहुत ही अच्छा बनेगा। इस तरह से डुबो देना है। देखिए फूल फूल सा गया है, फूला फूला सा हो गया है, गुलाब जामुन जैसा मिठाई बना है, बिल्कुल बहुत ही लजीज बना है। इस तरह से हम डेकोरेट के लिए थोड़ा सा पिस्ता डालेंगे इसके ऊपर और कुछ साइड से नहीं डालना है। तो बढ़िया बना है ना मिठाई। अगर पसंद आए वीडियो तो एक बार कमेंट ज़रूर कीजिएगा, एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा आप, और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और आप अपने फैमिली नंबर को बहुत सारे दोस्त को शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि हर रोज़ नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचने के लिए। तो चलिए देखिए कितना अच्छा मिठाई बना है, बहुत बढ़िया मिठाई बना है। आपको अगर पसंद आए तो एक बार ज़रूर बनाइएगा अपने घर में, और आपका अच्छा बना है या नहीं कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिठाई खाइए, एंजॉय कीजिए।